hello friends welcome to my channel BG Arman और दोस्टो अच्छा कि आपको मालूम होगा कि 10 अहरे का मौसम आने वाला है यानि 10 अहरे का तेवहार आने वाला है और इस तेवहार ऐसा 10 दिन का तेवहार है जिसमें बहुत सरा ऐसे बिजनेसे जो आप करके पैसा कमा सकते हैं तो आज की इस वीडियो में आपको बारे में बात करने वाला हूं जिसे करके आप इन दस दिनों में पैसे कमा सकते हैं तो चलिए इस वीडियो करते हैं शुरू और जानते हैं उन्हीं बिजनेस के बारे में सबसे पहले बिजनेस है वह है पुजा समागरी का बिजनस दस अहरे में लोग देवी का पुजा करते हैं और इसके लिए बहुत समागरी रखता है . आप चाहे तो इन 10 दिनों के लिए आप पूजा समगरी का एक टेंट गिरा के बिजनिस कर सकते हैं या एस्टॉल लगा के आप 10 दिन में ना तो रूम आपको मिलने वाला है ना तो आपको कोई दुकान मिलने वाला है इसलिए दोस्तों आप एक कोशिस करिए एक टेंट लगा है आपके टेंट या दुकान एश्टॉल जो भी लगा रहे हैं उसमें बहुत साफ सफाई होना चाहिए कि पूजा का समागरी के जितना साफ रखेंगे उतना ही ज्यादा लोग खरीदने आएंगे उसके बाद आपको ये एक और बात का ध्याना होगा आप 10 दिन के हिसाफ स का सब्सक्राइब आफिछए उसमें अगया मार्केश वकुर्कत करें ऊक्यों मारुचने मारेज्वर्ये को पर उन दीर्व में जब द करो औरिया लोगों से पूच्व से फल लगते हैं केला भी लग सकता है या नारियल तो इस चीज़ों को आप सबसे पहले मार्केट रिसर्च करिए उसके बाद आप दस दिन के हिसाब से उसको अपने काउंटर पर रखें या उतना माल लाए यह होता है फल का बिनेस अगर जादा माल लेते हैं तो दस दिन में हो सकता है आपका फल खराब भी हो जाए इसलिए आप इसको बहुत ही दियान से करिएगा तीसरा बिजनेस हो सकता है दोस्तों मिठाई का बिजनेस मिठाई जस तो जैसे लड्डू जलेवी रसूल अगर इन दुनों में बहुत बिकती हैं बचे भी आते हैं तो खरीदते है या और भी काम के लिए पूजा के लिए भी मिठाई इस्तिमाल हो सकते हैं तो मिठाई का बिजनेस यानि स्वीट का स्वाप इन दुनों में भी आपका बहुत अच्छे से चल सकता हैं अगर आप चाहें तो स्वीट का स्वाप खोल सकते हैं मिठाई का दुखान खोल सकते हैं और उससे भी पैसा कमा सकते हैं यह बत आपको ध्यान में रखनी होगी कि आप जो भी मिठाई बनाएंगे वो ऐसा बनाए कि रोज के रोज खतम हो जाए कोई भी नहीं चाहता है कि वो पुलाना यानि भासी मिठाई ले और उसको इस्तमाल करें इसलिए आपको इस बत के ध्य बभान रखना बहुत जरूरी है चौथा बिजनेस्थ है दुस्तो वह खिलाओने का बिजनेस दस अहरे में दूस्तों मेला लगता है और मेले आप दसहरे के दिन में कर सकते हैं खिलाओने का बिजनेस पांच बाद दूस्तों बिजनेस कप्ड़े का बिजनेस कप्ड़े का बिजनेस तो अगर मैं बोलू तो यहां आपको दुकान नहीं लगाना है अगर आपका पहले से दुकान है तो आपको क्या करना है आपको कम दाम वाले कपड़े कर लगा देना है क्योंकि इस type के सेजन में यह टाइब के नितीव हार में जो आपका सेल होगा वो जाधा होगा क्योंकि कोई भी नहीं चाहिगा कि ब्रांडिर कप्रे रोड़ साइड से लिए कि आप रोट साइड या कोई चोटा सा काॉंटर हो ग़ाये में ही लगाएंगे जो भी लगाएंगे तो इसलिये दुस्तों अगर आपका कप्ड़े का दुकान आ लेडिये तो चोर जो कम दाम उले कप्रे हैं उनका आप से लगा सकते हैं अगर अपकों क्या करना है तो अपको 갔 में मारकेट से दो बड़े बड़े मारगेट उस मीं से किम कॉमफ प्राइस हैं उसको खरिदने उसका से लगाए यह काम आपको बहुत अच्य चलेंगा ध्यान रखेगा आपको दुकान नहीं अपको से लगाना है 100 का से 200 का से वाटेवर जो आपके एरिये के हिसाब से डिपेंड करता है यह वह चीजों का आप से लगाए वह मार्केट बहुत ज्यादा चलेगा बहुत ज्यादा कपड़े भी कहेंगे तो यह था हमारा पांचवा और लास्ट है वह कोस्ट्यूम का एस्टॉल कोस मतलब करिता कोश्ट्यूम भी कोश्ट्यूम जाते हैं कम यह फीति हम कोश्ट गया रहे हैं प। क्वार जोगना रहे ॥ा हैंula पैस एक चूठा साई स्क्था आप चाहें तो ख़्ynnवने वाले बीजिनिश जो अगर आप इसको अलग से बेशना चाहें तो अलग से भी बेश सकते हैं लोग खरी देंगे और आपका बिजनेस चलेगा इसका ग्रांटी है तो यह था तो टॉप शिक्स बिजनेस आइडिया जो आप खिलाओने के दसहरे के दिन में बेश सकते हैं पहरा था पुझा समागरी दूसरा था फल तीसरा अपनी ठाई शॉप चोथा खिलाओने का प्माचवा कपड़े और छोते कोश्ट्यूम तो इमीद करता हूँ यह वीडियो फचान आए तो दोस्तों लाइक करना चैनल को सब्सक्राइब करना अपने दोस्तों को सेयर करना और मैं आपसे फिल मिलता ह है कने बिल्यूमें तबते कलिये बाई